Hlo Friends, मैं हूं कंचन शर्मा और मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं mango rava laddu की रेसिपी। ये लड्डू दिखने में जितनी सुंदर है, खाने में उतनी ही ज़्यादा टेस्टी है। और मैंगो के सीज़न चल रही है तो ऐसे में मैंगो से तरह तरह की डिशेस बनाना और खाना किसे नहीं पसंद है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मैंगो से बनी ये स्वादिष्ट लड्डू की रेसिपी। ये लड्डू खाने में जितनी स्वादिष्ट है, इसे बनाना उतना ही आसान है और इसे हमने बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट के साथ बनाकर तैयार किया है, जिससे हर कोई आसानी से बनाकर खा सकता है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस स्वादिष्ट लड्डू की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले जो है हम एक बड़े साइज़ के मैंगो को छील कर उसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिए हैं। तो इसे हम जो है जार में डाल लेते हैं और इसका हमें जो है ग्राइंड करके इसका प्यूरी बना लेना है। तो इसे ग्राइंड करने में हम पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे, हमें इसे ऐसे ही ग्राइंड कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो ये मैंगो का पल्प जो है बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो इसे हम बाउल में निकाल लेते हैं और ये हमारा जो है पल्प तैयार है। चलिए अब चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पर हम गैस ऑन कर कढ़ाई रखे हैं और इसमें हम डालेंगे वन टेबल स्पून घी और यहाँ पर अब हम ऐड करेंगे एक कप सूजी। तो यहाँ पर आप सूजी की मात्रा अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब हम इसे लगातार चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे भून लेना है। सूजी को हमें ओवर रोस्ट नहीं करना है, बस इसका जो है कच्चापन जो है चला जाए, बस हमें इतना ही इसके रोस्ट करना है। तो इस तरीके से आपको जो है लगातार चलाते हुए भूनना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सूजी जो है पहले से काफ़ी अच्छे से भुन गई है और इसका कलर जो है वो भी काफ़ी चेंज हो चुका है और इसके भुनने की बहुत ही अच्छी खुशबू भी आनी शुरू हो चुकी है। तो इससे ज़्यादा हम इसे नहीं भुनेंगे और अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे वन फोर्थ कप कोकोनट पाउडर। आप यहाँ पर कोकोनट पाउडर के जगह पर सूखे नारियल को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। ये टोटली ऑप्शनल है, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, इसीलिए मैंने यहाँ पर ऐड किया है। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो कोकोनट पाउडर डालने के बाद हमें ज़्यादा नहीं भुनना है क्योंकि नारियल को भुनने में ज़्यादा समय नहीं लगती है। बस एक मिनट के लिए हम इसे भुनेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो नारियल का पाउडर है वो भी काफ़ी अच्छे से भुन चुकी है। तो यहाँ पर हम इसी स्टेज पे ऐड करेंगे हाफ कप दूध की फ्रेश मलाई। यहाँ पर हमें खट्टी मलाई यूज़ नहीं करनी है, हमें ताज़ी फ्रेश मलाई का ही यूज़ करना है। तो इसे भी हम डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर हमने गैस का फ्लेम जो है लो रखा है और लो फ्लेम पे हम इसे मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। और तो देखिए यहाँ पर हमारा जो मलाई है वो भी सूजी के साथ अच्छे से मिक्स होकर भून गई है। तो यहाँ पर इससे ज़्यादा अब हम इसे नहीं भुनेंगे, इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं।
और इसी पेन में हम डालेंगे, हमने जो मैंगो का पल्प जो है तैयार किया था ग्राइंड करके, वो हम यहाँ पर डाल देते हैं। और इसी में हम डालेंगे हाफ कप शुगर। तो मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं यहाँ पर हाफ कप यूज़ कर रही हूँ। अगर आप लाइट मीठा पसंद करते हैं तो आप यहाँ पर वन फोर्थ कप भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब हमें चीनी को मैंगो के प्यूरी के साथ पकाना है जब तक ये जो है हल्का सा गाढ़ा ना हो जाए। तो यहाँ पर इसे लगातार चलाते हुए हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे पका लेना है। इसे पकाते हुए हमें पाँच से छः मिनट पूरे जो है लग जाएंगे। तो देखिए इस तरीके से आपको जो है चलाते रहना है। तो यहाँ पर देखिए मैंगो प्यूरी को शुगर के साथ पकाते हुए पाँच से छः मिनट पूरे हो चुके हैं और देख सकते हैं पहले से काफ़ी थिक हो गई है और इसका कलर भी जो है हल्का सा चेंज हो चुका है। तो इससे ज़्यादा अब हम इसे नहीं पकाएंगे और इसी स्टेज पे हम डालेंगे तीन से चार ड्रॉप येलो फूड कलर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो ऐड कर सकते हैं या इसे स्किप कर सकते हैं। इससे लड्डू में बहुत ही अच्छा कलर आएगा, इसलिए मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। तो इसे डालकर हम मिक्स कर देंगे और इसी स्टेज पे हम डालेंगे टू टेबल स्पून मेलन सीड्स। तो यहाँ पर हमने ये दो बड़े चम्मच लिए हैं और इसे मैंने हल्का सा जो है भून कर लिया है। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो इसे भी हम डालकर मिक्स कर लेंगे और यहाँ पर हम ये भुने हुए सूजी भी हम डाल देंगे, इसी स्टेज पे मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप चाहे तो इन लड्डुओं में अपनी मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट जो है डालकर मिक्स करके बना सकते हैं। काजू, पिस्ता, बादाम, जो भी आपको ड्राई फ्रूट हो पसंद, आप उसे डालकर बना सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमें जो है इसे अच्छे से मिक्स करना है और यहाँ पर हम एक चम्मच डालेंगे इलायची का पाउडर, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। आप चाहे तो इलायची पाउडर की जगह पर मैंगो एसेंस भी डाल सकते हैं लड्डुओं में, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो देखिए इस तरीके से हम इसे मिक्स करते हुए मिला लेंगे और यहाँ पर हमने जो है गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इसे हम एक बाउल में निकाल लेते हैं ताकि हमारा जो ये मिक्स है जल्दी से ठंडा हो जाए, ताकि हम इस मिक्स से लड्डू बना सकें। तो यहाँ पर हम इसे निकाल लेते हैं और इसे हम इसी तरीके से छोड़ देंगे दस मिनट के लिए, जब तक ये जो है अच्छे से ठंडा ना हो जाए। जब ये ठंडा हो जाएगी मिक्स, तब हम इसे लड्डू बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा ये जो मिक्स है वो ठंडा हो चुका है और अब हम इस मिक्स से जो है लड्डू बना लेते हैं। तो यहाँ पर हमें छोटा-छोटा सा जो है लेना है इस तरीके से नींबू के आकार के जितना, और इस तरीके से हमें हाथों से दबाते हुए इसका जो है लड्डू का आकार देना है। देखिए कुछ इस तरीके से हमारे जो है लड्डू बनकर तैयार होंगे। तो इसी प्रकार से जो है हमें सारे मिक्स से लड्डू जो है बनाकर तैयार कर लेने हैं।
और इसके ऊपर हम ये पिस्ता से जो है सजा देते हैं, जिससे दिखने में हमारा लड्डू और भी खूबसूरत लगे। तो ये लीजिए, आज का हमारा जो है mango rava laddu बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। बहुत ही स्वादिष्ट टेस्टी लड्डू बनकर तैयार होते हैं। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और कैसी लगी आज की हमारी वीडियो कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।